नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में हूणों का प्रथम आक्रमण किसके काल में हुआ था इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए देखिए छात्रों, हूण है वो मध्य एशिया से आई हुई एक विदेशी जाति थी जिन्होंने यहाँ भारत में आकर अपने पैर पसार लिए थे। और सबसे पहले हूणों का आक्रमण किसके शासनकाल में हुआ था, ये क्वेश्चन हम आपसे पूछते हैं, आप बताइएगा और आगे इसके बारे में हम अध्ययन भी करेंगे। ठीक है, तो पढ़ते हैं हूणों का प्रथम आक्रमण किसके काल में हुआ था। हूण मध्य एशिया में निवास करने वाली एक बर्बर जाति थी। जनसंख्या की वृद्धि एवं प्रसार की आकांक्षा से वे अपना मूल निवास स्थान छोड़कर नए प्रदेशों की खोज में निकल पड़े। आगे चलकर उनकी दो शाखाएं हो गई थी। ठीक है, कौन कौन सी शाखाएं थी? पश्चिमी शाखा और पूर्वी शाखा। पश्चिमी शाखा पश्चिमी शाखा के हूण आगे बढ़ते हुए रोम पहुंचे, जिनकी ध्वंसात्मक कृतियों से शक्तिशाली रोम साम्राज्य को गहरा धक्का लगा। पूर्वी शाखा पूर्वी शाखा के हूण क्रमशः आगे बढ़ते हुए ऑक्सस नदी घाटी में बस गए। इसी शाखा ने भारत पर अनेक आक्रमण किए। भारत पर हूणों का पहला आक्रमण चार सौ अट्ठावन ईस्वी में हुआ। उस समय गुप्त सम्राट कुमार गुप्त गद्दी पर था। उसने युवराज स्कंदगुप्त को हूणों का सामना करने का उत्तरदायित्व सौंपा था। स्कंदगुप्त ने हूणों को बुरी तरह पराजित कर दिया। इसी विजय की याद में उसने विष्णु स्तंभ बनवाया। भारत से हारकर हूण बहुत निराश हुए। जब तक स्कंदगुप्त जीवित रहा, हूण भारत में अपने पैर नहीं जमा सके। उन्होंने फिर ईरान की ओर ध्यान दिया। सारे ईरान को नष्ट करके उन्होंने अपनी शक्ति और भी मजबूत कर ली थी। इस प्रकार शक्ति एकत्रित करके हूणों ने तीस वर्ष बाद भारत पर फिर आक्रमण किया था। हूणों के प्रमुख सरदार तोरमान और उसका पुत्र मिहिरकुल थे, लेकिन स्कंदगुप्त के बाद कोई शक्तिशाली शासक नहीं हुआ जो हूणों का सामना कर सकता। अतः छठी शताब्दी के आरंभ तक हूणों ने भारत के उत्तर पश्चिमी हिस्से में एक बहुत बड़े भाग पर अधिकार कर लिया। धीरे धीरे हूणों ने गुप्त साम्राज्य को लूटकर उसे छिन्न भिन्न कर दिया। यह युद्ध बड़ा भयंकर था। उसकी भयंकरता भयंकरता का संकेत भितरी स्तंभलेख में हुआ है, जिसके अनुसार हूणों के साथ युद्ध क्षेत्र में उतरने पर उसकी भुजाओं के प्रताप से पृथ्वी कांप गई तथा भीषण आवर्त अर्थात बवंडर उठ खड़ा हुआ। इस युद्ध में स्कंदगुप्त ने हूणों को बुरी तरह से परास्त किया तथा भारत से बाहर खदेड़ दिया। इस युद्ध का प्रमाण स्कंदगुप्त के जूनागढ अभिलेख से मिलता है, जिसमें हूणों को मल्लेच कहा गया है। मल्लेच देश से तात्पर्य गांधार से है, जहां पराजित होने के बाद हूण नरेश ने शरण ली थी।
चंद्रगोमिन ने अपने व्याकरण में एक सूत्र लिखा है, जटों अर्थात गुप्तों ने हूणों को जीता। यहाँ इस पंक्ति का अर्थ स्कंदगुप्त की हूण विजय से है। सोमदेव के कथासरित्सागर में उल्लेख मिलता है कि उज्जयिनी के राजा महेंद्रादित्य के पुत्र विक्रमादित्य ने मल्लेच्छों को जीता था। यहाँ भी स्कंदगुप्त की ओर ही संकेत है, जो कुमारगुप्त महेंद्रादित्य का पुत्र था। मल्लेच्छों से तात्पर्य हूणों से ही है। युद्ध स्थल, तो स्कंदगुप्त एवं हूणों के बीच युद्ध किस स्थल पर हुआ था, यह कहना कठिन है। विभिन्न मत मतांतरों को देखते हुए पश्चिमी भारत के किसी भी भाग को ही युद्ध स्थल मानना अधिक तर्कसंगत लगता है। युद्ध स्थल कहीं भी रहा हो, संगत स्कंदगुप्त ने हूणों को पराजित किया तथा अपने साम्राज्य से बाहर खदेड़ दिया। हूण गंधार तथा अफगानिस्तान में बस गए, जहां हूण ईरान के ससानी राजाओं के साथ संघर्ष में उलझ गए। हूणों को पराजित करने के उपलक्ष्य में स्कंदगुप्त ने भी अपने पूर्वजों समुद्रगुप्त तथा चंद्रगुप्त द्वितीय के समान विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। ठीक है, तो देखिएगा इस छोटे से वीडियो में हमने स्कंदगुप्त के समय में जो हूणों का आक्रमण था उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि भाई हूणों का प्रथम आक्रमण किसके काल में हुआ था, तो वह है आपका स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त वैसे तो उस समय गद्दी पर तो कुमारगुप्त था, लेकिन युद्ध स्कंदगुप्त से हूणों का हुआ था और हूण इसमें पराजित हुए थे। ठीक है, तो ऐसे ही बने रहे हमारे YouTube channel India old age पे।